हेलो दोस्तों, welcome to my channel. So आज के इस वीडियो में हम आपको 8085 में Two Hex Number ऐड करना सिखाएंगे, जिसमें आपका Two Hex Number होंगे। इसमें Two Hex Number को ऐड करना और अगर कोई कैरी जनरेट होती है सो वो कैरी का प्रोविज़न रखा जाएगा कि वो हमें पता चले कि कैरी जनरेट हो रही है कि नहीं जनरेट हो रही। तो ये सारा प्रोसेस होगा। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि हेक्स नंबर क्या होते हैं। तो वन से लेकर नाइन तक तो आपके B C D, then B C D के बाद ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen and fifteen. तो इनको कोई कोड में दिया गया है A B C D E and F. तो ये पूरी सीरीज़ है। इसमें अगर कोई कोड आता है और उसके सामने एच लिखा होता है तो वो हेक्स कोड होते हैं या हेक्स नंबर होते हैं, ठीक है। तो इन हेक्स नंबर को हम कैसे ऐड करेंगे ये पहले समझ लेते हैं। तो हम अगर कोई एक एग्जांपल लेते हैं और देन उसी का हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर हमें करना क्या है कि जैसे मान लीजिए सपोज एक एफ नाइन नंबर है, ये हेक्स में है तो हेक्स है। देन एक ई और डी ले लेते हैं, तो ई डी भी एक हेक्स है नंबर। तो इसको हम सबसे पहले क्या करेंगे, जो इसका लिखा हुआ है डिकोड करेंगे। तो एफ नाइन का एफ का होता है फिफ्टीन, अब तो मैं दूसरे नंबर एफ का होता है फिफ्टीन, देन नाइन एक नॉर्मल लिख लीजिए। ई का होता है आपका फोर्टीन, ये ई है फोर्टीन, देन डी का होता है आपका थर्टीन। तो इन दोनों को आप ऐड करेंगे तो पन तेरह नौ बाईस, बाईस आया, बाईस सोलह से ज़्यादा है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर बाईस लिखेंगे, देन उसमें सोलह से माइनस कर देंगे। सोलह मतलब उसमें माइनस कर देंगे तो छः ओके छः आया, तो छः यहाँ पर आ गया। देन ये सोलह जो है वो एक कैरी के रूप में अगले में जाएगा, तो ये कैरी के रूप में यहाँ पर जाएगा और ये वन बन जाएगा, ठीक है। अब ये वन आप इसमें ऐड कर सकते हैं, तो टोटल फिफ्टीन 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 थर्टी हो गया। तो ये थर्टी भी सोलह से ज़्यादा है तो इसमें सोलह माइनस कर देंगे, तो सोलह माइनस करेंगे तो फोर्टीन आएगा। और फोर्टीन किसका है आप देख सकते हैं, ई का है। जो फोर्टीन है वो फोर्टीन किसके बराबर है, ई के बराबर है, तो यहाँ पर ई आ जाएगा और ये सोलह एक कैरी के रूप में यहाँ पर जनरेट होगा। तो टोटल जो आपके पास आया है वो एक सम आया है और एक कैरी आया है, ठीक है। तो सम आपका आया ई सिक्स और जो कैरी आई है वो जीरो वन जनरेट हुई है। तो इसी को हम सॉल्व करेंगे अपने आगे सिमुलेशन में कैसे इसका कोड किया जाता है ये समझेंगे। तो चलते हैं सिमुलेशन में। तो ये सिमुलेशन है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम कैरी को जनरेट, कैरी को इनिशलाइज कर लेते हैं। तो एम वी आई और बी सॉफ्टवेयर, बी जो आपका रजिस्टर है उसको हम zero zero H zero zero H carry generate कर लिया, ठीक है। देन हम अपना जो दूसरा है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कि हमें कौन कौन सा है। ओके, एक है एफ नाइन और एक है ई डी। तो ये हमारा फर्स्ट है, ये हमारा सेकंड है। तो हम इसको क्या कहते हैं, पहला तो हम एक पहले वाले को एम वी आई एक्यूमुलेटर में डेटा ले जाएंगे और एफ नाइन लिख देंगे। ये एफ नाइन एक हेक्स नंबर है, उसका हम एफ नाइन, ठीक है, अगर ग्रीन हो जाता है तो वो हेक्स में जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर लिखने के बाद हम इसे A D I, A D I E D के साथ हम इसे ऐड कराएंगे। ई डी एच कर देता हूँ। तो यहाँ पर ऐड हो गया। ऐड होने के बाद अब हमारा अगर कैरी आती है तो जंप कर जाए, जे एन सी लगाते हैं और यहाँ पर एक सिंपल लूप लिख देते हैं। अभी कहाँ लूप लगाना है वो आगे हम डिस्कस करेंगे। और अगर कैरी नहीं जनरेट होती तो इंक्रीमेंट हो जाए, अगर सॉरी अगर कैरी जनरेट होती है तो इंक्रीमेंट इन बी में आ जाए, मतलब जो हमने यहाँ पर जीरो जीरो किया हुआ था वो इंक्रीमेंट होके उसमें जीरो वन आ जाए, ठीक है। तो अगर कैरी जनरेट होती है तो इंक्रीमेंट इन बी हो जाए, अगर नहीं जनरेट होती है तो ये हमारा लूप यहाँ पर ट्रांसफ़र हो जाए, ठीक है। और वो लूप में स्टोर टू एक्यूमुलेटर, और एक्यूमुलेटर का डेटा हम यहाँ पर कहीं जीरो जीरो टू पर हम स्टोर करा रहे हैं, तो जीरो जीरो टू एच कर देते हैं। और अगर हमारी कैरी जनरेट हो रही है तो हम उसे मूव करा लेंगे, मूव क्योंकि बी में अभी कैरी पड़ी हुई है बी रजिस्टर में, तो एक्यूमुलेटर में उसे मूव कराते हैं, ठीक है। बी का डाटा हमने एक्यूमुलेटर में मूव कराया और इस एक्यूमुलेटर को हम, जो एक्यूमुलेटर का डेटा है वो जीरो जीरो थ्री एच, अब ये जीरो जीरो थ्री एच कहाँ पर होगा, ये जीरो जीरो थ्री एच यहाँ पर है, ठीक है। तो इसमें हमने स्टोर कर लिया है। देन हम फाइनली प्रोग्राम को क्लोज कर देंगे, बंद कर देंगे। तो ये हमारा एक प्रोग्राम कंप्लीट हो चुका है। तो देखते हैं क्या एरर आती है कि नहीं आती है।
तो हमारा प्रोग्राम फाइनली रीच कर चुका है। अब इसको समझते हैं कैसे कैसे हुआ स्टेप वाइज स्टेप। तो सबसे पहले हमने प्रोग्राम चलाया जिसमें हमने बी का डेटा, उसको हमने बी का डेटा जो है, बी रजिस्टर का डेटा, उसको हमने जीरो जीरो इनिशलाइज कर दिया। एम वी आई ए का डेटा एफ नाइन, तो एक्यूमुलेटर में देखिए एफ नाइन चला गया है, ठीक है, और ई डी के साथ ऐड हो गया है, तो ई सिक्स हमारा ऐड हो गया है। लेकिन अगर इसमें कैरी जनरेट होगी तो यह लूप डायरेक्ट यहाँ पर आ जाएगा। अगर यह अगर जनरेट हुई होगी कैरी तो यह इंक्रीमेंट करेगा, अगर नहीं जनरेट हुई होगी क्योंकि जंप इफ नॉट कैरी तो यह डायरेक्ट लूप पे आ जाएगा। तो यानी कैरी जनरेट हुई है, तो कैरी अगर जनरेट हुई है तो पहले हम क्या करेंगे, स्टोर टू एक्यूमुलेटर 002 में हम अपना ये वाला डाटा जो होगा 002 में ले जाएंगे। तो आप ये ध्यान से देखिएगा, तो यहाँ 002 पर हमारा डेटा ई सिक्स चला गया है और ये बी का डेटा जो है 01 वो हम क्या करेंगे यहाँ पर स्टोर कर लेंगे एक्यूमुलेटर में। अब देखिए ई सिक्स की जगह पर 01 आ चुका है। देन हम 003 का डेटा जो होगा वो 003 पर हमने स्टोर कर लिया है, 003 में कैरी स्टोर की है। तो ये सिंपल आपका जो है ये आपका हो गया है सम और ये हो गया है आपका कैरी, ठीक है। तो इतना कंप्लीट होने के बाद हमारा प्रोग्राम हो जाएगा क्लोज। तो ये फाइनली हमने दो हेक्स डेसिमल को ऐड कर लिया है जो हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे। अब आगे की वीडियोस में इसी तरीके से समझते रहेंगे। बहुत ही सिंपल तरीके से इस सॉफ्टवेयर पर आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे होता है। और एक और बात है कि हमारा जो डेटा है इसका हेक्स कोड कहाँ लिखा होगा, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ इसमें कहाँ पर आपको मिलेगा। इसको पहले मैं डिलीट कर देता हूँ। ये तो हो गया है। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है लोड एट zero zero eight zero eight double zero पर। तो यहाँ से जाएंगे आप और इसको क्या कहते हैं आप इंक्रीज करते जाएंगे फाइव, यहाँ देखिए सिक्स आ गया, सेवन एट। तो ये फाइनली आपका कोड लिखा हुआ है जो इसका हेक्स कोड है, ठीक है, ये हेक्स कोड है। तो जीरो जीरो एट जीरो पे जीरो सिक्स गया है, देन कैरी मतलब इनिशलाइज हुई है, फिर थ्री एम बी आई का होता है, एफ नाइन आपका डेटा हो गया, ई डी आपका डेटा हो गया, सी सिक्स आपका ए डी आई का होता है, डी टू आपका जे एन सी का हो गया, देन जीरो ए आपका हो गया, फिर डबल जीरो आ गया, फिर जीरो फोर, इसी तरीके से जीरो फोर जीरो टू आपका ये आपका ये कोड हो गया हेक्स का, कि आपने किस हेक्स कोड मतलब एड्रेस पे आपने डेटा को स्टोर किया है। देन अड़तीस हो गया, और इसी तरीके से जीरो जीरो थ्री पे zero three and zero zero पे आपने कैरी को इंस्टॉल किया है, मतलब कैरी को सेव किया है, सेवेंटी सिक्स आपका एच एल टी का होता है। तो ये आप नॉर्मली आप अपनी किट पर भी परफॉर्म कर सकते हैं इस कोड को लिख करके, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक करिएगा एंड शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये जो होगा वो आपका रेड कलर में होगा बटन, ठीक है। Thank you.